नमस्कार दोस्तों ये मेरे पास 32 इंच की एक स्मार्ट टीवी आई है इसमें कुछ टिपकल फाल्ट है ये है रियल मिल की टीवी और इसमें जो प्राब्लम है ये आप लोगों को जानने के लिए बहुत ही जरूरी है क्योंकि आने वाले टाइम में ये आपको काफी हेल्प कर इस टाइब के फाल्ट को इसमें प्राब्लम है यहाँ पर देखें यह में से लिडी जल रही है और अभी आन भी हो जाएगा लेकिन डिस्प्ले नहीं है और नहीं इसमें backlight जल रही है ठीक है तो इसमें problem कई है लेकिन सभी problem का यहाँ पर एक solution है जो कि आप इस वीडियो में देखें जे देखें जिसे यहाँ पर हमने इस remote से on और off किया अब यहाँ पर देखें यह on तो हो गए टीवी बिभिन यहां पे डिस्पले नहीं देखने को मिलेगा इस दिखाते हैं आपको यह सिम्टम इस लिए बता रहा है कि अगर आपको इस इस से रिलेटर डेखने को मिले तो कैसे इसे टेस्ट करेंगे और पाल्ड को टेस्टाउड करके कैसे इस पाल्ड को साल्ड करेंगे यहां पे बैक लाइड भी नहीं जल रही है यह आन और आफ हो रहा है स्मूथली अब इसके बोल्टिज को हम टेस आउड करेंगे यहां पर सबसे पहले हम इस बैक लाइट के बोल्टिज को देखते हैं क्योंकि अगर अगर टीवी आन होगा तो बैक लाइट का यहां प हो लंगा बातों को जलेगा तो यहां पर बोल्टिज फ्लो होगा जिसे 17 वोल्ट है तो इससे अधिक लिए पर जया अगरThis tea अब कर लागा नहीं जै जो हमारा कॉर बोल्टेज है वह अप और डाउन हो रहा है यहां पर देखें ध्यान से जो 1.2 जैसे 1 बोल्ट होता है उसका कॉर बोल्टेज यह 5 बोल्ट ओके है यह 3.3 बोल्ट ओके है कर दोल्ट होता है झाल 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 पर देखेंगे जो पूल्टेज आ रहा है बिश्यसी यहां देखेंगे तो 7.1 बोल्ट आ रहा है ठीक है इससे पैनल वर्क नहीं गरेगा क्योंकि पैनल 12 बोल्ट का है अब यह जो बैकलाइट का वोल्टेज है यहां पे 28 बोल्ट होना चाहिए जो की 17 से 18 बोल्ट यहां पर मिल रखेंगे यहां पर 12 बोल्ट होना चाहिए 7 बोल्ट मिल रहा है ठीक है तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, यह जो capacitor लगा हुआ था, यहाँ पे हमने capacitor को चेक किया, तो यह ok था क्योंकि power supply से related problem है इसमें, अब इस problem को solve करने के लिए यह problem कहां से है, इसको हम capacitor चेक किये, capacitor ok है, ठीक है, अब यहाँ पे अगर capacitor में part होता, तो voltage प्लेक्चोट होता यहाँ पे एक symptom और जान लें आप लेकिन voltage constant है कि जो 7 है तो 7 ही है तो इसका मतलब की हमारा error detector से related problem है तो हम उसमें ही इस problem को test out करेंगे जिसे यहाँ पर देखें error detector की circuit यहाँ पे है और यहाँ हम सबसे पहले continuity mode इसको रखते हैं बजर के mode पे जिससे बीव का indicate करेगा तो यहाँ जिसे 12 volt है यहाँ बारा बोल्ट अब बारा बोल्ट से जो रिलेट जो रिलेट कर रहा है resistance यहाँ पर देखें बीव दे रहा है तो जहाँ जहाँ बीव दे रहा तो यह जिससे यह रिलेट करके यह voltage को जनरेट किया गया है constant यानि रिलेट करने के लिए तो उससी voltage से रिलेटर यह problem भी हमको चेक करना है वो कैसे जैसे अभी हमने continuity mode पे रखके इसको चेक किया है अब यहाँ पर इसी resistance को हम चेक करेंगे जो 12 volt से related है यहाँ पर 2.2 किलो ओम resistance यह सही है एक resistance और है जो 12 volt से connect हो रही है यह यहाँ पर देखेंगे तो यह 6.8 वह भी up down हो रहा है तो यहाँ पर doubt है यानि यह resistance इसको हम उलट कर देख लेते हैं उलटने पर भी यही condition बता रहा है तो यहाँ पर यह doubt है यहाँ जो resistance लगा हुआ है अभी हम आपको दिखाते हैं कि इसका कितना किलो ओम है देखे आर एक आर डी फॉर्टि फॉर्टि फाइव इसका लोकेशन है यहाँ पर एक सेकंड आर वन डी फॉर्टि फाइव अभी है अभी स्बेर स्वरी आर डी फॉर्टि फाइव नहीं है उसके नीचे वाला है यहां पर देखेंगे आर वन फॉर्टि फिर्फिरी है फिर्टि यहां पर जो रिजिस्टन लगा हुआ है 49 के का है इसको हम open कर लेते हैं open करके इसको चेक करते हैं दिखाते हैं क्योंकि जो doubt है पहले उसके clear करना जरूरी होता है कि problem कहां से है यह रचे इसे यहां से हम disorder कर लेते हैं रिमूब करके और इसे अब यहां से हमें एक रेश्टन्स लेंगे एक पोल्ड की सिवी है वहां से इस रेश्टन्स को हम जरूब करके और वहां पर लगा देंगे इससे थोड़ा सा साइज में बढ़ा है लेकिन लग जाएगा उसके पहले हम दोनों का compression करके यहां पर दिखाते हैं देखे जो रेश्टन्स हमने 49 के का निकाला है ओल्ड की सिवी में से वह यहां पर थर्टी एट पॉइंट कुछ दिखा रहा था कि और यहां पर जो रेश्टन्स हमने वहां से रिमूब किया है यह ओपन दिखा रहा है तो फाल्ट यही से है इसको हम लगा कर पिर देखते ह है यह बार हम इसे जूम करकर दिखाते हैं देखे 393 यानि 49 के अब इस रिजिश्चन को यहां पर हम लगा देंगे अब इस एक आप से एक टैमरा है इस प्रसक्राइब टो है अब इस कुम में आपडाशस के लिख संग है 20 को यह उलका यहाया है अब यहां पर हमने ग्रेशन लगा दिया अब यहां पर देखे सबसे पहले मैंने एक्स्टरनल टोयल वोर्टीन करा के इसको कनफर्म किया था ठीक है अब यहां पर हम इस कैपिस्टर को फिर से दुबारा लगा देते हैं जो हमने चेक करने के लिए निकाला था क्योंकि कोई भी पाउर सप्लाई रिपेर की जाती है त तो हमने डाउट पे इसको भी ओपन कर लिया था कि यह कहीं बीक तो नहीं है क्योंकि इसमें अगर फाल्ट होता कैपिस्टर का तो जैसे कुछ सिम्टम होते हैं फ्लेक्चुरसन का तो वह नहीं था इसमें मैं अब अच्छेलीा सप्लाई दे कर चेक करते हैं और उससे पहले इसको हम यहाँ पर साफ कर लेते हम इसको मुल्दिनर से साफ कर लिए और साफ करने से कि एक बार यहां पर बूर्टेज को भी चेक करेंगे पहले सप्लाइद देंगे कि यहां पर सप्लाइद देने जा रहे हैं और सप्लाइद देंगे यहां पर तो देखे का यहां इंडिकेशन चलेगा 12.4 यानि ओके हो गया यह प्रॉब्लम रेजिस्टेंस अब यहां पर देखेंगे बैक लाइट का 25.74 वोल्ट यह भी ओके हो गया क्योंकि यह भी बोल्टेज ड्रॉप था वह भी बोल्टेज ड्रॉप था लेकिन यहां पर ड्रॉपिंग में फ्लेक्शोशन नहीं था यह 12.37 की पैनल का वुर्टेज है यह लिए रेजिस्टर्स अगर कार्मर्स रेजिस्टर्स में लगाना होता तो इसका कलर यहां पर देख सकते हैं ओरेंज वाइट ओरेंज यह उन्तालिस के यह रियलमी की 32 इंच की एलेटी टी भी है यह पर पिक्चर को भी देख सकते हैं यह पूरी तरीके से टीवी ओके है तो आज की वीडियो में बस्तना ही मिलते हैं ने वीडियो में थैंकि दोस्तों और देखते रही है